नमस्कार आप देखरें परमार्थावास केंट थानाचेत के राजापूर इलाके में करण नाम की यूबक की गोली मार कर हत्या का प्रयास प्राप्त सूत्रो के अनुसार केंट थानाचेत की राजापूर इलाके में रेलवे आफिसर्स कालोनी के पास करण नाम की यूबक का छोला भटोरा और चौमीन का ठेला है आज सुबे लगबग 11 बजे के आसपस राहूल डीजे का पुत्र अपने साथियों के साथ उसके ठेले पर आता है बहाँ उसका करण के साथ किसी बात पर बात बिवाद हो जाता है दोपहर को जब करण खाना खाकर अपने घर से दुकान के लिए जा रहाता तो पीछे से मोटर सागी सवार कुछ यूबक आते हैं और करण पर कातिलाना हमला करते हैं इस हमले पर गोली उनके कनपटी के पास से फस जाती है आनन फानन पर आसपास के लोग पुलिस को खवर देते हैं और पुलिस घाल करण को स्वरूप रानी एस्पताल में इलाज के लिए लेकर आते हैं जहां उसे खत्रे से बाहर बताया जा रहा है लेकिन अभी भी उसके क कनपटी पर गोली फसी हुई है पुलिस सदिक्चक नगर ब्रजेश श्रिवास्तव ने बताया कि जल्द ही मामला करने वाली यूपको को ग्रफतार कर लिया जाएगा और आसपास के लोगों दोरा बताये गए गाड़ी नंबर से हमला वरों को ढूंडा जा रहा है कि आई सुनते हैं इस बारे में एस्पी सिटी प्रयागराज ब्रजेश श्रिवास्तव का क्या कहना है कि यह तुमीदे देना देखे यह एंट छेतर में राजापु छेतर का मामला है जो खायल है करन इसका सुबह यह ठेला लगाता है चाओमिन और बर्गर वगएरा का सुबह इसकी दुकान पे कुछ लड़कों से जगड़ा हुआ था समोता वही लोग है य oppression दो पार में घर से घ्र से अखा करकर वारे तो रास्ते में वाइक से आये थे और फार इसको गोली है और तो पास है किरफ इंग किया है उसको ँपाई पास हुई हैं अभी पहचान नहीं हो पाई है अभी तreek से पता भी नहीं पा रहा है लेकिन जिस चेके पर खटना हुई है वहां कि आस पास के लोगों से जानकारी मिल नहीं है और बहुत जल्दी अभी अभी की घटना है हम बरी जल्दी से अइडेंटिफाइब प्रियाग्रा से क्यला शुशु कर्मागी रिपोर्ट